नमस्कार। Hello and good morning to all my friends and welcome to your channel Educare Dot Com. आज हम लोग डिस्कस करेंगे तीन से पाँच साल के बच्चे के लिए कुछ एक्टिविटी वर्कशीट। एक्चुअली क्या है, ये वर्कशीट हम बनाए हैं मेरे बेटी के लिए। तो ये आप एक्चुअली तीन से पाँच साल का नहीं है, उससे छः सात साल के बच्चे के लिए भी यूज कर सकते हैं। तो प्लीज अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए। आपको किस तरह की वीडियो चाहिए उसके लिए कमेंट कीजिए, और अगर आपको लगे तभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, जैसे कि सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। ओके, एंड ज्यादा बात नहीं करेंगे, इधर हम लोग डिस्कस करेंगे। आज ये पार्ट वन है, इसमें हम वन से टेन तक का भी वर्कशीट डिस्कस करेंगे। और ये आप हर रोज आपके बच्चे के लिए घर में प्रैक्टिस कराइए, और बाद में हम लोग कुछ पेरेंटल टिप्स देंगे वो पेरेंट्स लोगों के लिए। तो प्लीज वीडियो की एंड तक जरूर देखिए। हाँ, नमस्कार, और देखिए back to direct to the worksheet. Hello friends, this is worksheet number one. पहले ही हम बताए थे आपको कि वर्कशीट ये जो है तीन से पाँच साल का बच्चे के लिए, तो हम पूरा स्टार्टिंग से स्टार्ट किए हैं और ऐसे वर्कशीट हम बहुत पार्ट है इस प्रोड्यूस करेंगे और आप स्टार्टिंग से बच्चे को फॉलो करवाते रहिए। जैसे कि ये जो है ये एक्चुअली ड्राई पेन इरेजर बताते हैं इसको। तो ये आप ऐसे पॉकेट फाइल एक ले लीजिए, वर्कशीट बना लीजिए और इसके अंदर घुसाने के बाद घुसाने के बाद आप इसको ऐसे करके डिलीट भी बाद में अगर आपको नहीं चाहिए तो ये इरेजर से इरेज भी कर सकते हैं। ये वन टाइम यूज के लिए नहीं है, ये आप मेनी टाइम यूज कर सकते हैं। आप एक बार करके अगर वर्कशीट के अंदर बना दिए तो ये आप टाइम एंड अगेन यूज कर सकते हैं। ये देखिए, ये हो गया B C D E F ऐसे, ठीक है। इसको आप फॉलो करिए। ये हो गया एक्टिविटी शीट और वर्कशीट वन। नेक्स्ट हम आते हैं वर्कशीट टू के तरफ। वर्कशीट टू है स्मॉलर केस में, वो अपर केस में था, ये लोअर केस में है। तो ये भी देखिए, बच्चे को अगर आप बो, बोलेंगे कि बच्चा ए से जेड तक लिखो तो बच्चे को इंटरेस्ट नहीं आएगा। तो इसलिए अगर ऐसे ऐसे फिल इन द ब्लैंक्स की तरफ आप दे देंगे तो उसको इंटरेस्ट भी आएगा और करने में मजा भी आएगा। ये है one sorry A B C D E F, ऐसे बच्चे को बोलिए तो ये रेगुलर बेसिस में प्रैक्टिस करवाइए बच्चे को, वो अच्छा होगा आपके लिए।
नेक्स्ट, ये हम इसी वर्कशीट 2 के अंदर ही कर दिया है। आप, आपको अगर चाहे तो ये वर्कशीट आपका 3 में ही इंक्लूड कर सकते हैं। ये हो गया 1 2 3 4 5, बच्चा ऐसे लिखेगा। ये हम 1 से 10 तक इंक्लूड किए हैं। अप टू 50 वर्कशीट तक हम लोग ऐसे ही 1 से 10 का बेसिस में ही ज्यादा देर तक किए हैं। 50 के बाद हम 11 से 20 तक इंक्लूड किए हैं। ये हो गया आपका वर्कशीट नंबर 2। नेक्स्ट आते हैं वर्कशीट नंबर 3। ये है मैचिंग। इधर आप अपर केस में लिख दिए हैं और इधर लोअर केस में लिख दिए हैं। बच्चे को करना है मैचिंग, जैसे कि ए सी। ये देखिए इसमें प्लस पॉइंट यही है कि ये पॉकेट फाइल में अगर आप करेंगे तो ये आप ये देखिए वन टाइम यूज करने के बाद भी आप इरेज कर सकते हैं आराम से। अगर नहीं भी है ये इरेजर, किस, कोई भी कपड़ा से आप ऐसे यूज इरेज कर दीजिए, ठीक है। ये हो गया आई, ये हो गया एक्स, ऐसा। ये देखिए ये हो गया आपका worksheet number 3। Worksheet number 4 ये आते हैं। ये पहले आपको पहले ही बताया था कि हम यहाँ ज्यादा नंबर इंक्लूड नहीं किए हैं, ये पूरा स्टार्टिंग में है, इसीलिए 1 से 10 तक ही हम इंक्लूड किए हैं इसमें। सो, इसीलिए ये देखिए बच्चा वहां बच्चे को बोलना है कि इसके साथ इसको मैचिंग करो। 1 नंबर आइडेंटिफिकेशन बच्चे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले वो अगर नंबर को आइडेंटिफाई कर लेगा तो उसको पहले बहुत आगे कर लेगा, बट अगर नंबर ही अगर आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा तो पॉसिबल नहीं है। ये हो गया है। हम थोड़ा इधर कंजूसी किए हैं, आप चाहे तो इसको दो वर्कशीट में भी डिवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट, इसको बच्चे को count and match. Count and match का मतलब ये बच्चे को बोलिए कि बच्चा ये कितना है, काउंट करेगा 1 2 3 4 काउंट करेगा। उसके बाद बच्चा मैच करेगा 4 1 2 1 2 3 4 5 ऐसे। और आप करने के बाद ऐसे इरेज भी कर सकते हैं। ये देखिए फिर से यूज के लिए रेडी है। ये हो गया आपका वर्कशीट नंबर 4। नेक्स्ट आते हैं वर्कशीट नंबर 5 की तरफ। ये थोड़ा टफ हो गया है, इसको आप चाहे तो इसको ब्रेक करके ऐसे भी बना सकते हैं।
ये हम वर्कशीट नंबर फाइव के दिए हैं। इसमें क्या होगा, बच्चा काउंट तो करेगा ही, वन टू थ्री फोर, फिर से इधर भी काउंट करना पड़ेगा उसको, किधर गया किधर गया। ये थोड़ा टाइम टेकिंग है, बच्चे को मन नहीं लगेगा। ये देखिए वन टू थ्री फोर ऐसे कर करके कर करके काउंट कर लेगा, वन ऐसे। ये थोड़ा तेजी बच्चे जो लोग हैं, आईक्यू जिस, जिसका थोड़ा स्ट्रांग है कर लेगा, ऐसे भी प्रॉब्लम है नहीं। आपको पहले ही बताया था कि ये जो वर्कशीट है ये तीन से पांच साल के बच्चे के लिए है, तो आराम से तीन मतलब थोड़ा फोर प्लस बच्चा आराम से कर लेगा। नेक्स्ट आते हैं, ये हो गया वर्कशीट नंबर फाइव। नेक्स्ट आते हैं वर्कशीट नंबर सिक्स के तरफ। वर्कशीट नंबर सिक्स में क्या है, यहाँ है काउंट एंड राइट। जैसे कि ये बच्चे को काउंट करना है कि ये जो डायमंड है कितना है, वन टू, तो इधर बच्चे को लिखना है टू। इधर कितना हार्ट कितना है, वन टू थ्री फोर फाइव, बच्चा लिखेगा फाइव। ये थोड़ा ठीक से नहीं आ रहा है, लग रहा है कि इसका इंक खत्म हो गया है। ओके, नेक्स्ट वन, बच्चा लिखेगा one, one two three four, four, one two three four five six, बच्चा ऐसे लिखेगा। इस इधर एक हम चैप्टर इंक्लूड किया है, यह है काउंट एंड कलर। ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है कि बच्चे को कलर में बहुत इंटरेस्ट है, तो हम रिक्वेस्ट करेंगे कि आपका जो डेली वर्कशीट जो है उसमें मतलब ये कलरिंग वाला एक पेज एटलीस्ट रखिए प्लीज। बच्चे इधर काउंट कर कितना है, नंबर कितना है सिक्स, तो बच्चे इधर क्या काउंट करेगा, one two three four five six, ये सिक्स तक वो कलर करेगा, ये सब कलर करेगा बच्चा। Five one two three four five, three one two three, okay, ये हो गया आपका वर्कशीट सिक्स। नेक्स्ट आते हैं, आप चाहे तो ये एक वर्कशीट, आपको पहले ही बताया था कि हम थोड़ा कंजूसी किए हैं, आप चाहे तो इसको एक वर्कशीट में भी कर सकते हैं, नहीं तो दो वर्कशीट में भी इसको डिवाइड करके कर सकते हैं। मेरा Hindi प्रोनाउंसिएशन बहुत स्ट्रांग है तो इसीलिए पहले ही बता देते हैं, अगर कुछ मिस्टेक हो गया सॉरी, माफ कर दीजिए। नेक्स्ट आते हैं वर्कशीट नंबर सेवन की तरफ। वर्कशीट नंबर सेवन, इसमें, इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है कलर ओनली बी। तो इसमें बच्चे को क्या करना पड़ेगा, पहले यहां बी कहां है ढूंढना पड़ेगा। जैसे कि ये हो गया बी, ये हो गया बी, ये हो गया बी, ये हो गया बी और ये बी। बच्चे तो ढूंढ लिए हैं। उसके बाद इसको कलरिंग करना है, ठीक है। इसको कलर करो। आपको पहले ही बताया था कि कलरिंग का एपिसोड, कलरिंग का एपिसोड देने में और सॉरी मैंने पेज मतलब देने में इसको क्या होता है, खुद का नॉलेज, खुद का एक्टिविटी बहुत फ्लरिश होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे के लिए। ये हो गया आपका वर्कशीट नंबर सेवन। नेक्स्ट आते हैं वर्कशीट नंबर एट की तरफ। वर्कशीट नंबर एट क्वेश्चन क्या है ना, circle only M and small M. तो बच्चे को तो पहले ही आइडेंटिफाई हो गया है, ए बी सी ए से जेड तक उसको पता है कि ए कौन सा है, जेड कौन सा है। तो इसमें से ये ट्री बना दीजिए। अब पेंटिंग पे मत जाइए, पेंटिंग बहुत अच्छा हुआ है हमको पता है। तो इसमें अगर आप खाली ओनली बी को मानिए और सॉरी एम कहाँ है आपको ढूंढना पड़ेगा और इसको सर्कल करना पड़ेगा। For example like this, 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 like ऐसे ढूंढना पड़ेगा और सर्कल करना पड़ेगा। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, बच्चे को बहुत मजा आएगा इसको करने में। नेक्स्ट ये हो गया आपका वर्कशीट नंबर एट। नेक्स्ट आते हैं वर्कशीट नंबर नाइन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ट्रेसिंग करना। बच्चे नया नया जब लिखना स्टार्ट करते हैं उसको ट्रेसिंग करवाना सिखवाया जाते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो एक्चुअली बेसिकली चार लाइन होते हैं, sleeping line, slant line, standing line, curve line. इसी के आधार पे पूरा बच्चे लोगों का हैंडराइटिंग जो है वो मतलब पूरा अटके हुए हैं। तो इसीलिए बच्चे को ऐसे, अब हम पहले ही बोले हैं कि ड्राइंग मेरा बहुत अच्छे है, इसको ड्राइंग पे मत जाइए। इधर एक कुछ, कुछ भी आप कर दीजिए, ऐसे नहीं है कि हम बटरफ्लाई किए हैं तो मतलब किए हैं मतलब करने का कोशिश किए हैं तो बटरफ्लाई किए हैं, आपको बटरफ्लाई करना पड़ेगा। कुछ भी ए लिखिए, इधर स्मॉल ए लिख, लिख दीजिए कि बच्चे को यहां से यहां तक जाना है। कैसे जाएगा, ऐसे ट्रेसिंग करते हुए। ऐसे, ये कैसे जाएगा, ऐसे। आप एरो लगा दी, लगा दिए हैं ऑलरेडी, तो ऐसे करके करके बच्चा जाएगा। ट्रेसिंग करने पे उसको मजा भी आएगा। ऐसे ऐसा। ये हो गया worksheet number nine. And the last worksheet for today and part one is worksheet number ten. पहले किए थे एम, एम वाला किए थे कि स्मॉल एम और कैपिटल एम आपको सर्कल करना है। अभी आपको सर्कल करना है सर्कल बी, मतलब small B and capital B, same to same ऐसा।
ठीक है, तो आज हम लोग आज वर्कशीट नंबर 10 तक ही डिस्कस किए हैं और जैसे पहले बताया था कि कुछ पेरेंटल टिप्स आज डिस्कस करेंगे, वो भी बता देते हैं। तो अभी देखिए वर्कशीट बहुत है, बहुत वर्कशीट अभी बाकी है, ये सब भी करवाना है। ये खाली हम पहले ही बताए थे पार्ट 1 हो गया है, ये बहुत वर्कशीट। हाँ फ्रेंड, तो जैसे बताया था आज हम दो पेरेंटल टिप्स शेयर करने वाले हैं। First which is very very important, that is बच्चे को मोबाइल मत दीजिए। जितना भी पॉसिबल है बच्चे को मोबाइल से दूर रखिए और बच्चे का सामने एटलीस्ट आप मोबाइल से फेसबुक व्हाट्सएप कुछ मत कीजिए। Please, I earnestly request you, humbly request you, please बच्चे को मोबाइल मत दीजिए। And second parental tips is बच्चे को सिखाइए मत, कुछ नहीं सिखाना है बच्चे को। आप जैसे एक्टिविटी घर में करेंगे बच्चे ऐसे ही एक्टिविटी तुरंत एडॉप्ट कर लेगा। कुछ नहीं है, बड़े को इज्जत करना है, ऐसे नहीं करना है, ऐसे करना है, कुछ नहीं बोलना है। बच्चे जल्दी से जल्दी उसको एडॉप्ट कर लेगा, बहुत जल्दी। फॉर एग्जाम्पल, शायद आप आपके एल्डर्स के साथ अच्छे बिहेव नहीं कर रहा है, कल जब बच्चा आपको करे, आपके साथ करेगा आपको बुरा लगेगा और आपको खुद को क्वेश्चन करेंगे ये कहाँ से सीखे हैं, कहाँ से नहीं, आपसे सीखे हैं। तो पहले आप रेक्टिफाई हो जाइए, आप चेंज कर लीजिए, बच्चे अपने आप सीख लेगा। ओके, आज के लिए इतना ही। तो प्लीज अगर अच्छे लगे वीडियो, आपको लगे कुछ काम का चीज है, तो प्लीज एक लाइक कर दीजिए, कमेंट करिए और प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay, tata, bye bye.